Ram Ram, जय हिंद। Ayodhya में Ram lala विराजमान हो चुके हैं, प्रतिष्ठा हो चुकी है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि बहुत मतलब बात करना ज़रूरी है इसके ऊपर और हर बार होती है, मतलब हमें समझ में नहीं आता कि दिक्कत क्या है। देखो, हम यहाँ पे हिंदू मुस्लिम करने बिल्कुल भी नहीं आए, क्योंकि मेरे पास जितने मेरे दोस्त हैं जहाँ हम रहते हैं, जिससे बात करते हैं, उनमें आधे ज़्यादा मुस्लिम हैं और सबने हमें 22 जनवरी को कॉन्ग्रेचुलेट किया था, क्योंकि ये जो प्रक्रिया हुई है ये एकदम कानूनी प्रक्रिया थी, ठीक है। और वो जो बाबरी विध्वंस हुआ था, जो मस्जिद गिराई गई थी, उसके ऊपर ऑलरेडी केस हुआ था, ठीक है। तो उस चीज़ के ऊपर तो जाते नहीं हैं। मुंबई में, महाराष्ट्र में मीरा रोड पे एक हिंदुओं की रैली पे पत्थर डंडे बरसाए गए, खोपड़ी तक खोल दी गई एक दो की, ठीक है। उसके बाद गुजरात में एक कुछ जगह है जहाँ पे तुमने वीडियो देखे होंगे यार सबने, और वहाँ पे भी पत्थर चलाए गए। मेरा मतलब यहाँ पे ये नहीं है कि हम ये बता दें कि मुस्लिम गलत है, ये कर दिया वो कर दिया, नहीं, हम भी करने नहीं आए, क्योंकि मेरे पास हमें पता है कि मेरी हम जहाँ रहते हैं या फिर जिससे बात करते हैं उनमें आधे से ज़्यादा मुस्लिम है, और कोई किसी के आज तक मेरी किसी के साथ कोई दिक्कत नहीं हुई। दिक्कत यह है कि जो मुस्लिम भाई बहन हैं उन्हीं को ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी कि ये जो भी लोग 10 से 12 15 जो भी हैं, जो पूरी एक कम्युनिटी को बदनाम करने में तुले हुए हैं, इनको आपको संभालना पड़ेगा। ये समझो बात को, नहीं तो ये पूरी चीज़ों को कम्युनल कर देते हैं, पूरी चीज़ों में मतलब हिंदू मुस्लिम फैल जाता है। फिर बाद में आता है कि आ, ये देश विरोधी, मोदी विरोधी, राम भक्त, अंध भक्त, दुनिया भर की चीज़ें चली आती हैं। तो ये चीज़ें तुम्हें समझनी पड़ेंगी, है ना, मुस्लिम भाई बहन जो भी है देख रहे हैं। क्योंकि क्या होता है, एक बार एक्शन वहाँ से हो गया, मान लो लाठी चला दी तुमने, वो क्या कहते हैं, ईटा पत्थर फेंक दिया, उसके बाद जो कार्रवाई होती है वो परिवार के लिए ख़तरनाक हो जाती है, ठीक है। अब घर गिरते हैं और जो भी कानूनी कार्रवाई होती है उसमें परिवार वालों का नुकसान होता है बेसिकली, क्योंकि तुमने तो जोश में आके पत्थर चला दिए, तुमने डंडे बरसा दिए लड़कों के आके आ, साथ आके, वो जो फोटोज़ आ गई, जो क्लिप्स वायरल हो गई, उसके बाद जो घरों को गिरा दिया गया, मतलब वो तो अवैध कब्जे थे, खैर उनको तो हटा ही देते बाहर, फिर घर वालों को भी ले जाते क्योंकि वो भी इन्वॉल्व हो जाते। तो ये चीज़ समझनी पड़ेगी, क्योंकि इस चीज़ का कोई अंत नहीं है, इस चीज़ का कोई अंत नहीं है, और ये पहली बार नहीं हुआ, इस चीज़ को समझना पड़ेगा, ये पहली बार नहीं हुआ है। एक बात बताओ, जुलूस निकलता है मुहर्रम का, कभी कहीं कुछ नहीं देखने को मिलेगा तुम्हें, कहीं कोई कुछ एक, जबकि हिंदुओं के मोहल्ले से भी जाता है, ऐसा नहीं है कि आ, मतलब अलग रहते हैं, नहीं, वहाँ ज़्यादा कुछ नहीं होता है। इसलिए इस चीज़ को, और हम ये नहीं कह रहे हर जगह होता है, मुश्किल से दो चार जगह हुआ होगा, तो उनको संभालने की जरूरत सिर्फ मुस्लिम भाइयों को, बाकी कोई हिंदू मुस्लिम वाली बात यहाँ पे नहीं है। तो उस चीज़ को यहाँ से मत जोड़ना, बस हम एक इंसिडेंट बता रहे हैं जो हुआ था 21 जनवरी को शाम को, ठीक है। एक रैली थी, खुश थे क्योंकि 500 वर्ष बाद आ रहे थे हमारे Ram lala, तो उस वजह से रैली निकाली जा रही थी, सब खुश थे, क्या दिक्कत थी, ठीक है। तो इस चीज़ों को थोड़ा सा समझना पड़ेगा, क्योंकि ये चीज़ें फिर गलत दिशा में चली जाती हैं, ठीक है। और इसका अंत कोई है नहीं, और पत्थर चला के कुछ होना है नहीं, क्योंकि उल्टा रिएक्शन जो होता है वो बहुत गंदा हो जाता है। फिर खैर, राममय भारत देखो पूरी दुनिया में हुआ, मतलब हर जगह आपको देखो जो डिस्प्ले करा गया पूरा, जो Ayodhya में जब प्रतिष्ठा हो रही थी हर जगह दिखाया गया पूरे देश में। सिर्फ इंडिया की बात नहीं हो रही, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे आ, सबसे ज़्यादा तो यूएस में हुआ है। जो यूएस में बहुत सारे ऐसे शहर हैं, तुम्हें भी पता होगा, बहुत बहुत सारे ऐसे शहर हैं जहाँ पे अधिकतर भारतीय रहते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे भी आ, भजन हुए, रैली निकली, बहुत कुछ हुआ कुल मिला के। तो इसका मतलब ये समझो आप, पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा इस जो प्रतिष्ठा थी उसको देखा गया सबसे ज़्यादा, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या हुई, महाराष्ट्र में रैली पे, ये तो एक मतलब क्या बताएं, अब इस चीज़ के बारे में अब ज़्यादा डिटेल बात नहीं करेंगे, ये मेरे जो मुस्लिम भाई बहन उन्हीं को समझना पड़ेगा। उसके बाद जो लोग बोलते हैं कि जिनके पास रोजगार नहीं है, बेरोजगार है, वो झंडा लेके पहुंच जाते। नहीं यार, यहाँ पे हर वो आदमी था जिसको बुलाया गया था। और अगर ये लोग नहीं भी जाते कोई फ़र्क नहीं पड़ता था उतना ज़्यादा, क्योंकि ऑलरेडी भीड़ उतनी थी। तो बिरला, अंबानी, एक्टर्स, बड़े एक्टर देखा होगा तुम्हें, हर हर एक सोसाइटी से लोग आए थे, ठीक है। तो इस चीज़ को समझो थोड़ा सा कि इसकी इंपॉर्टेंस क्यों है इतनी, ठीक है। उसके बाद पूरी दुनिया का केंद्र हो चुका है Ayodhya. अब आगे के आने वाले दो से तीन साल में देखना, पूरी दुनिया में मोस्ट सर्च जो जगह होगी वो Ayodhya होगी। सबसे ज़्यादा जो टूरिस्ट के लिए आएंगे लोग, वो सबसे बड़ी जो स्पॉट बनने वाला है वो Ayodhya बनने वाला अगले दो से तीन सालों में। और ये समझ में आएगा थोड़े टाइम से, ठीक है। और जैसे जिन लोगों को लगता है कि इससे रोज़गार, खैर वो तो मंदबुद्धि, उनके बारे में बात भी नहीं करते हैं कि जो कहते हैं मंदिर से कैसे रोज़गार आता है, उनको तो बात ही नहीं करनी चाहिए। कुल मिला के पर्यटन एक जो टूरिज़्म होता है वो सरकार का एक बहुत बड़ा कमाई का जरिया होता है। और सरकार का जरिया ये नहीं होता कि सब कुछ सरकारी विभाग लगे होते हैं वहाँ पे, बहुत से प्राइवेट सेक्टर काम करते हैं जिससे पैसा अर्न होता है। तो इस चीज़ को थोड़ा समझना पड़ेगा। तो जब लोग Ayodhya आ रहे हैं, Ayodhya नहीं आएंगे सिर्फ वो, Ayodhya अगर आएंगे वो तो पूरा यूपी घूमेंगे। तो यूपी पूरी तरीके से बदलने वाला है अगले तीन सालों में, ये भी बता दें। अगली चीज़ है, सरकार ने कोई मदद नहीं करी है। इस चीज़ को हम बिल्कुल डिस्प्ले कर दे कायदे से कि सरकार ने मंदिर परिसर के अंदर की कोई मदद नहीं करी है। जो भी तीन हज़ार चार हज़ार करोड़ रुपया चंदे से इकट्ठा हुआ है, वो भी उन्होंने मना कर दिया था कि अब चंदा हम नहीं ले सकते, इस वजह से बंद कर दिया गया, नहीं तो ये तो संख्या और बढ़ जाती। तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर Ayodhya में बनाया गया वो सरकार ने किया है। जो डेवलपमेंट हुए हैं, रोड का चौड़ीकरण हो गया या फिर कुछ चौराहों का निर्माण हो गया या जो भी चीज़ें हुई वो सरकार ने किया। बट मंदिर जो बनाने का था, जो बनना था, उसमें सरकार ने एक रुपया नहीं दिया है, ना तो केंद्र सरकार ने ना तो राज्य सरकार ने। कोई इंडिविजुअल अगर मदद करना चाहता है, उसने मदद करी है, उसने चंदा दिया है, वो एक अलग मैटर है, जो ट्रस्ट बना था उन्होंने लिया था। और बाकी आ, सरकारों की तरफ से जो उनकी निधि से अलॉट होता है वो एक भी रुपया नहीं लगा। इस चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर दे, क्योंकि कुछ लोग बोल रहे हैं ना कि मंदिर तो बनवा दिया, मस्जिद कब बनवाओगे। ये प्रॉपर जो लोग बनवाना चाह रहे थे हिंदू, उनकी बात हम कर रहे हैं, यहाँ पे कोई सरकार का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो मस्जिद भी तब बनेगी जब उन लोगों का चंदा इकट्ठा हो जाएगा सारे मुसलमानों से, अपना जो भी जिससे जो भी कमेटी बनी होगी तो मस्जिद भी बनने लग जाएगी, उसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है। लेकिन ये पैसा पूरा का पूरा एक एक घर से गया हुआ पैसा है, ठीक है। किसी ने ग्यारह दिए, किसी ने इक्कीस, किसी ने एक लाख, किसी ने दस लाख, किसी ने दस करोड़, किसी ने बीस करोड़, ठीक है। सबसे ज़्यादा यंग जनरेशन, अब देखो एक चीज़ यहाँ पे और आएगी कि सबसे ज़्यादा यंग इसलिए क्योंकि भारत में बेरोजगारी, बेरोजगारी बिल्कुल है, भारत में बेरोजगारी बहुत तगड़ी है इस समय, तो समझ लो। यूपी पुलिस का फॉर्म आया था पचास लाख फॉर्म में, साठ हज़ार फॉर्म में पचास लाख, वो सॉरी साठ हज़ार वैकेंसी में पचास लाख फॉर्म पड़ गए, तो बेरोजगारी का तो देख ही रहे हो। बट जब तुम देखते हो ये यंग जनरेशन की जो बात करते हो, जो ज़्यादा झुकाव है, तुम उस भीड़ में जाके कभी देखना जो लोग झंडा लिए हुए या जा रहे हैं उनमें से इंडिया की बात छोड़ दो तुम, चलो, क्योंकि इंडिया में भाई कह सकते हो, बाहर जाके देखो ना सब जो हैं वो कुछ ना कुछ बड़े पद पे हैं। इंडिया में भी अगर हम बात करें तो ये जो लेके जा रहे हैं, अब हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं कि कुछ थोड़े बहुत होता है दिक्कत हर एक उसमें, लेकिन मेजोरिटी जो तुम देखोगे वो कहीं ना कहीं सेटल्ड हैं या फिर कुछ ना कुछ कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि सब बिल्कुल बेरोजगार हैं तो ये झंडा लेके, ये फालतू की बकवास होती है, इसके ऊपर खैर बहस भी नहीं करनी चाहिए। अगली चीज़ क्या है यहाँ पे, बस दो साल का समय। देखो अभी चीज़ें नहीं समझ में आएंगी तुम्हें कि क्या चीज़ें हो रही हैं, ये दो साल लगेगा अभी, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है मंदिर का, अंदर बहुत सारी चीज़ें अंदर बननी है, अभी बहुत कुछ बनना है अभी, तो अभी दो साल टोटल लगेगा इसको इकोनॉमी का एक मतलब केंद्र बनाने के लिए, ठीक है, जहाँ से अर्थव्यवस्था प्रॉपर जनरेट होगी, उसके लिए कम से कम दो साल का समय भी लगेगा। और एक बार Ayodhya जरूर जा के रहो, ये हम सबसे कहना चाह रहे हैं, जितने लोग वीडियो देख रहे हैं एक बार Ayodhya जरूर जाओ, अभी नहीं लेकिन छः महीने आठ महीने बाद जाओ, एक बार जाओ तब तुम्हें समझ में आएगा हम बात करके आ रहे हैं। उसके बाद ये जो अनुमान लगाया जा रहा है कि लगभग थर्टी थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करने वाली है यूपी सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार तीस हज़ार करोड़ का रेवेन्यू जनरेट करेगी इस टूरिज्म से। तो इस चीज़ की इंपॉर्टेंस इस लेवल पे है। अभी इक्कीस तारीख को बिहार के जो डिप्टी सीएम हैं तेजस्वी यादव जी, उन्होंने भी एक पर्यटन विभाग की एक वो मंत्रालय के कार्यक्रम रखा था। क्यों रखा था? अब उनका तो कहना है मंदिर से रोजगार नहीं आता है, पर्यटन से तो रोजगार आता है ना। इस चीज़ को समझना पड़ेगा यार, पर्यटन एक बहुत बड़ा जरिया होता है कमाई का। और यहाँ पे मतलब यहाँ सरकार के कमाने से मतलब ये थोड़ी कि सरकार डायरेक्ट कमाती है, यहाँ पे कमाने का मतलब है हर एक इंडिविजुअल की कमाई। Ayodhya में यार हर एक मकान, जो मकान था उन्होंने अपने मकान को गेस्ट हाउस या फिर उसको कह कि मतलब होम स्टे में बदल दिया है, ठीक है, क्योंकि वो कमाई कर रहे हैं उससे वहाँ से। तो इस चीज़ को थोड़ा सा समझो कि अगर भारत से मंदिर हटा दोगे तो भारत का वजूद नहीं बचेगा, इस चीज़ को समझना पड़ेगा। दुनिया हर गली गली में पागल घूमने लगेंगे फिर, क्योंकि मंदिर जो कहते हैं ना चिकित्सालय बना दो, मंदिर छोड़ो, हम इसको किसी दूसरे वीडियो में डिस्कस करेंगे डिटेल में थोड़ा सा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Ram Ram, जय हिंद।